हेलो दोस्तों सलाम नमस्ते सत्स्री आकाल राम राम कैसे हो आप सब मेरा नाम है दीपक एंड वेलकम बेक टू दे चैनल दोस्तों यमा आरून फाइफ वी थ्री वन फिप्टी सीसी सेगमेंट में सबसे बेस्ट बाइक है वन फिप्टी सीसी सेगमेंट में इस पाइक को कोई भी बाइक टकर नहीं दे सकती क्योंकि इंडियन टू विलर मार्केट में वन फिप्टी सीसी सेगमेंट के अंदर आरून फाइफ वी थ्री से अच्छी कोई भी बाइक नहीं है लेकिन दोस्तों आज इस वीडियो में हम ज लेकिन इंडिया में बहुत लोग इस पाइक का काफे टाइम से वेट कर रहे हैं क्योंकि ये बाइक R15 V3 का अल्टरनेटिव ओप्शन है दोस्तों GSX R150 की स्पेक्स के बारे में अगर बात करें तो इस पाइक के अंदर 147.3cc का 4-stroke सिंगल स्लेंडर liquid cooled fuel injected DOHC engine है with 6-speed transmission जो maximum power generate करता है 19 HP की और maximum torque produce करता है 14 Nm का दोस्तों इस पाइक के अंदर भी R15 V3 के जैसे बहुत smooth और refined engine है power और torque output भी इस पाइक के R15 V3 से similar है तो दोस्तो 150cc सेगमेंट में अगर ये बाइक इंडिया के अंदर आ जाती है तो ये बाइक भी 150cc सेगमेंट में काफी अच्छा option होगी दोस्तों इंडियन रुपीज के इस पाइक का international market में price है 1.53 lakh तो अगर ये बाइक इंडिया के अंदर launch होती है तो इसका एक showroom price R15 V3 के जैसा ही होगा तो दोस्तो 1.50 lakh price tag के अंदर ये बाइक भी एक value for money product हो सकती है लेकिन Suzuki ने इस पाइक के launch के बारे में अभी तक कुछ भी नहीं कहा है दोस्तों GSX R150 के अंदर front और rear में disc brake है with standard dual channel ABS और इस पाइक के अंदर conventional telescopic front focus है और rear में monoshock suspension है दोस्तों GSX R150 की fuel capacity है 11 liters की और इस पाइक का weight है 131 kg so 150cc segment के according इस पाइक का power to weight ratio भी काफी अच्छा है दोस्तों R15 V3 के जैसे ही इस पाइक के अंदर भी full LED headlight है और LED tail light है GSX R150 में fully digital instrument console है जिसके अंदर सारे features fully digital है दोस्तों अगर ये बाइक इंडिया के अंदर launch हो जाती है तो ये directly compete करेगी Yamaha R15 V3 के साथ सो दोस्तों Suzuki की GSX R150 Yamaha R15 V3 से कहीं भी पीछे नहीं है तो यार ये बाइक इंडिया के अंदर जरूर launch होनी चाहिए लेकिन अभी तक कुछ भी confirm नहीं है सो दोस्तों आज की वीडियो थी Suzuki GSX R150 के बारे में आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर कुछ भी इस वीडियो में आपको अच्छा लगा हो तो लाइक जरू कर देना और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्स्राइब नहीं कर रखा है तो चैनल को सब्स्राइब कर लो मिलते हैं एंगली वीडियो में तिल देन राइट सेव ड्राइव सेव